बचपन से लेकर आज तक हम फिल्में देख के ही तो बड़े हुए हैं तो ऐसे में अगर कोई हमसे ही सवाल पूछ ले कि क्या आप सिनिमा के बारे में जानते हैं? तो आप कहेंगे कि ये कैसा सवाल है सिनमा और फिल्मों के बारे में भला कौन नहीं जानता इनके वज़ा से ही तो हम सब जब भी मेट की करीना कपूर वाला सूट से लाते हैं और लड़के तेरे नाम वाले सलमान खान की हेर स्टाइट अरे भाई ये जमाना डिजिटल है यहां छोटे बच्चों को भी फेमस गानों की सिगनेचर स्टैप आते हैं अगर किसी छोटे बच्चों को आप ये बोल दें कि पीटा दबंग वाला स्टैप करके दिखाना वो बेल्ट पकड़ के हिलाना शुरू करते हेलो स्वागत है आपका चैनल टेक मस्ती में मैं हूँ आपकी होड़ श्वेता सिंग और आप देख रहे हैं बॉलिवुद बस आज जब फिल्मों की बात हो रही है तो आपने सुना ही होगा कि फिल्में काफी ग्रेट की होती हैं जैसे ए ग्रेट, बी ग्रेट, सी ग्रेट अब आपको यह लग रहा होगा कि यह सभी फिल्में होती तो हैं एक जैसी तो फिर ग्रेट कैसे क्या ए ग्रेट के फिल्में सबसे अच्छी होती हैं और बी और सी ग्रेट के फिल्में अश्लील तो ऐसा बिलकुल नहीं है हाला कि B या C grade में दिखने वाले कलाकार उतने लोग प्रिये नहीं होते हैं आई आपको बताते हैं किन माप दंडों के अधार पर तै की जाती हैं फिल्मों की grade जाहिर है बड़ी फिल्में में नामी कलाकार काम करते हैं और उनका बजट जादा होता है और कलाकारों के फीज भी अधिक होती हैं हाला कि कम बजट की कई ऐसे फिल्में हैं जो A grade के कैटेगरी में रिलीज होती हैं इतना ही नहीं A grade के फिल्मों के कई ऐसे कलाकारों ने भी B grade के फिल्मों में काम किया है A-grade, इस ट्रेडी में बड़े बजट के फिल्मों को रखा जाता है, फिल्म के लिए बड़े स्टारों को मोटी फीज दी जाती है महंगे कपड़े, भव्य स्टेटस, नामी संगीत का फिल्म को बड़े बजट की बना देते हैं इन्हें बनाने के लिए बहतर तक्नीक और कैमरों का भी इस्तमाल किया जाता है, ये फिल्में ऐसी होती हैं जोने आप फैमिली के साथ देख सकते हैं ऐसी फिल्में देश की ज़ादा तर सिनमा घरों में रिलीज होती है कहने का मितलब यह है कि इन फिल्मों को बनाने के लिए खूब पैसा मोटी रकम ठर्च की जाती है अब बात करते हैं B-grade के फिल्मों की इस तरह के फिल्म में अधिकतर छोटे शैरों में रिलीज होती है B-grade के फिल्मों में नामी, गिरामी, कलकारों के तुलना में ज़्यादा चर्चित नहीं होते सस्ती तकनीक और फीज से तयार हो जाती है ऐसी फिल्मों का बजट बहुत कम होता है और स्क्रिप्ट कुछ खास नहीं होती पूरे फिल्म अशलीलता के साथ परोसी जाती है फिल्म के निर्माताओं को लगता है कि देशी कहानी और देशी गलकार को लेके वो आम लोगों से जादा जोड पाएंगे इसलिए वो देशी सब पर जादा फोकस करते हैं फिल्मों के पोस्टर में अशलील परोसी जाती है ताकि लोग आकरशित हो सके अब बात कर लेते हैं C-grade के फिल्मों की इस grade के फिल्मों का बजट B grade के फिल्मों से भी कम होता है भले ही दर्शक B grade के फिल्मों के कुछ कलाकारों को जानते होंगे लेकिन C grade के फिल्मों में काम करने वाले कलाकार बिलकुल अंजान होते हैं इनकी production value एकदम निचले स्तरकी होती है कभी-कभी इनकी script ही समझ नहीं आती यह फिल्मे B grade के फिल्मों से छोटी होती है अब हमारी story देखने के बाद आप फिल्मों के expert तो हो ही गए है खैर joke सपाथ अगर आपको हमारी यह story अच्छी लगी तो comment करें और share भी करें और अभी तक अगर आपने हमारे चानल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी subscribe कर लें और अब से आप हमाई साथ Facebook पे भी जोड़ सकते हैं तो चैनल टेक मस्ती के Facebook पेज को like केजी शुक्रिया